नमस्कार, मी सुहास, AM NEWS मध्ये आपलं सगळ्यांचं स्वागत. आज माझ्यामध्ये सुद्धा तुम्हाला एक ऊर्जा दिसत असेल, कारण आज आपण एका अशा व्यक्तिमत्वाला भेटणार आहोत, एका आंतरराष्ट्रीय दर्जाच्या व्यक्तिमत्वाला भेटणार आहोत की ज्यांना भेटल्यानंतर आपल्यामध्ये एक ऊर्जा तयार होते, ज्यांना भेटल्यानंतर आपल्यामध्ये एक पॉझिटिव्हिटी तयार होते, ज्यांना भेटल्यानंतर आपल्यातला आत्मविश्वास हा दुपटीनं वाढीला लागतो. अर्थात या व्यक्तिमत्वाचं नाव आहे Dr Amit Maheshwari. डॉक्टर अमित जी, आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मैं AM NEWS में.
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
अ, आपण कार्यक्रमाला सुरुवात करण्याच्या आधी थोडक्यामध्ये आपण Dr. Amit Maheshwari यांचा परिचय करून घेऊयात. Dr. Amit Maheshwari काय नाही आहेत, ते बिझनेस गुरु आहेत, ते Corporate Trainer आहेत, तसंच ते मोटिवेशनल स्पीचेस पण देतात आणि हे सगळं आंतरराष्ट्रीय दर्जावर ते करत असतात. अर्थात इंग्लंड असू देत, फ्रान्स असू देत, हॉलंड असू देत, नेपाळ असू देत, दुबई आहे, अफगाणिस्तान आहे, बऱ्याच देशांमध्ये ते कॉर्पोरेट ट्रेनिंग देत आहेत, ते मोटिवेशनल स्पीच देत आहेत. अशा पद्धतीचं एक व्यक्तिमत्व आज आपल्याला लाभलेलं आहे. आणि सगळ्यात महत्त्वाचं म्हणजे जवळपास पंधराशेच्या वर त्यांनी स्पीचेस दिलेली आहेत आणि अनेक तरुणांना त्यांनी व्यवसायामध्ये घडवलेलं आहे. कारण आत्ताचा जर तरुण बघितला तर तो तरुण व्यवसायामध्ये पदार्पण करू इच्छितो आणि त्याला मार्गदर्शन करण्याचं मोठं काम खरं तर Dr. Amit Maheshwari करतायत. अमित जी, फिर एक बार मैं आपका स्वागत करता हूं और बहुत सारी बातें आपसे करनी हैं. मैं खुद, मैं खुद को एक भाग्यवान समझता हूं कि आज आपके साथ मैं बैठा हूं, क्योंकि आपके पास से आज मैं बहुत कुछ लेने वाला हूं, कुछ सीखने वाला हूं. सबसे बड़ी बात है कि अगर आज के टाइम में हम देखते हैं, कभी हम कहते हैं कि आज मंदी चल रही है, कभी आर्थिक स्तर पर एक तेजी का वातावरण रहता है, लेकिन आज के यूथ को हम अगर देखते हैं, यूथ को सामने रखते हैं, तो आज के यूथ में एक बहुत सारे सपने हैं, उसको बहुत कुछ करना है और करने के साथ-साथ उसके पास आइडियाज़ भी बहुत सारे हैं. वो नौकरी नहीं करना चाहता, वो बिजनेस करना चाहता है. लेकिन जब बिजनेस करना चाहता है तो सबसे बड़ी समस्या यह है फंडिंग. ये फंडिंग वो कहां से लाए, फंडिंग कैसे लाए, ये सबसे बड़ी समस्या है. बाकी उसके पास दिमाग है. तो हम, आप गुरु हैं, तो अब हमें मार्गदर्शन करिए कि ये कैसे करा किया जाए.
देखिए, सबसे पहले तो मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं कि आज आपने इस प्रोग्राम में यूथ के लिए बहुत सारे क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस किया।
Thank you.
मैं एक बात कहना चाहता हूं, आज बहुत सारे यूथ के पास बिजनेस के बहुत बेहतरीन आइडियाज होते हैं, उन्हें ये पता होता है कि लाइफ में मैं क्या करना चाहता हूँ, लेकिन प्रॉब्लम ये नहीं कि उसके पास बेस्ट बिजनेस का आइडिया है, प्रॉब्लम ये है कि उसको ये नहीं पता कि उस बिजनेस आइडिया को राइट तरीके से एग्जीक्यूट कैसे करना है।
जी। जी।
मतलब बिजनेस आइडिया उसके माइंड में होता है, वो उसका बिजनेस प्रपोजल डिजाइन करना नहीं जानता, उसे नहीं पता कि मैं अपने स्टार्टअप के लिए किस तरह से बिजनेस प्रपोजल डिजाइन करूं, किस तरह से इन्वेस्टर को अप्रोच करूं और अप्रोच करने के बाद किन टर्म्स एंड कंडीशन पे मैं उसको अपने साथ एसोसिएट करूं।
जी। जी।
तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि फ्रेंड्स आपको ये पता होना चाहिए कि अगर आपके पास कोई बिजनेस आइडिया है तो उस आइडिया को सबसे पहले पेपर पर उतारें, उतारने के बाद उससे संबंधित सारे ट्रैक को रिकॉर्ड करें। लाइक अगर मेरे पास एक बिजनेस आइडिया है कि मैं एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म बनाना चाहता हूं, तो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के इफ एंड बट क्या होंगे, क्यों बनाया जाना चाहिए, उसका क्या लाभ होगा और दूसरे लोग उस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर क्यों आएंगे, ये सवाल का जवाब उस व्यक्ति के पास होना चाहिए।
ओके। ओके।
उसके बाद उस प्रपोजल को बनाने के लिए उसके पास एक कैलकुलेशन होनी चाहिए कि वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म क्या काम करेगा, उसको बनाने के लिए कितना इन्वेस्टमेंट लगेगा, उस इन्वेस्टमेंट को लगाने के बाद कितने ज़्यादा लोगों को वो टारगेट करेगा, टारगेट करने के बाद कितने ज़्यादा लोग जब उस प्लेटफॉर्म पर आ जाएंगे तो उससे सोर्स ऑफ रेवेन्यू कैसे जनरेट करेगा।
ओके। जी। राइट।
एक स्टार्टअप की अगर बात करूं, वो किसी भी इन्वेस्टर से अगर फंडिंग के लिए जाता है तो इन्वेस्टर के कुछ बेसिक सवाल होते हैं।
जी।
नंबर वन, आपका बिजनेस का प्रपोजल क्या है, मतलब किस प्रोडक्ट या किस सर्विस या किस चीज़ को लेके आप अपने बिजनेस को एडवर्टाइज करना चाहते हैं, या कंज्यूमर आपके बिजनेस में क्यों आएगा।
राइट।
दूसरा, अगर आप इस बिजनेस को करते हैं तो कितना लेवल ऑफ इन्वेस्टमेंट रिक्वायर्ड होगा उस बिजनेस को एक्चुअल बिजनेस में कन्वर्ट करने के लिए। तीसरा, आपके बिजनेस का रिवेन्यू मॉडल क्या होगा, मतलब जब वो बिजनेस हम शुरू करेंगे तो उससे कौन से रिसोर्सेज होंगे जिससे आप अर्निंग करेंगे, अर्निंग के बाद में उस बिजनेस को ब्रेक इवन पर लाने के लिए आप कैसे प्रयास करेंगे, उसकी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी क्या होगी, उसका सेल्स प्लान क्या होगा और किस तरह से आप अपने कॉम्पिटिटर्स के साथ कॉम्पिटिटिव कंपटीशन में पैरेलल खड़े होंगे और उनसे जीत हासिल करेंगे।
जी। राइट।
जब कोई भी व्यक्ति इन सभी सवालों का जवाब अपने बिजनेस प्रपोजल के माध्यम से डिजाइन करता है और इन्वेस्टर्स को पिच करता है तो वो इन्वेस्टर उस व्यक्ति के प्रपोजल में इन्वेस्ट करने के लिए तैयार हो जाता है।
तैयार हो सकता है।
अब प्रश्न ये उठता है कि एक स्टार्टअप ने बिजनेस का प्रपोजल तो बना लिया, लेकिन उस प्रपोजल को सर्व कहां करे।
जी।
आज बहुत सारी कंपनीज, बहुत सारे कॉर्पोरेट्स, बहुत सारी पब्लिक लिमिटेड कंपनी जिनके पास एक्सेस फंडिंग होती है, वो सोचते हैं कि बिजनेस का राइट मॉडल मिल जाए और वो लोगों को अप्रोच करते हैं इन्वेस्टमेंट के लिए।
राइट। ओके।
स्टार्टअप को अगर किसी भी कंपनी या कॉर्पोरेट को अप्रोच करना है तो अप्रोच करने का तरीका है कि लिस्ट ऑफ कंपनीज डिजाइन करें, कौन-कौन सी कंपनी जो डिफरेंट डिफरेंट बिजनेस में पैसा निवेश करती हैं, उनके डायरेक्टर्स को प्रपोजल के मेल के माध्यम से, हार्ड कॉपी के माध्यम से, बिजनेस ट्रेनिंग प्रोग्राम्स के माध्यम से, स्टार्टअप फंडिंग इवेंट के माध्यम से उनसे मिलें, अपने प्रपोजल को डिस्कस करें, अपने फाइनेंशियल्स पर डिस्कस करें और अच्छी प्रॉफिटेबिलिटी के प्रपोजल के साथ उनके साथ बिजनेस करें।
बिजनेस करें। बहुत बढ़िया मार्गदर्शन आपने किया है सर। आपने, आप भारत में तो बहुत सारे स्पीचेस देते हैं, आप, अ, कॉर्पोरेट में ट्रेनिंग भी करते हैं, साथ-साथ आप अब्रॉड में भी है। आपने बहुत सारे यूथ को देखा है, यानी कि हजारों में लाखों में आपसे आपने यूथ को मिले हैं आप।
जी।
आपको लगता है कि आज का जो यूथ है वो बहुत फोकस्ड है अपने काम से लेके?
देखिए, यूथ, यूथ में भी एक डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी है।
ओके,
यूथ की सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, मतलब जब वो युवा के बाद अगली अवस्था में पहुंच जाते हैं तो एक बात कही जाती है कि जिस समय हम लोग युवा थे, सब कुछ कर सकते थे, तब हमें ये नहीं पता था कि करना क्या है।
हम्म, जी,
और जब हम युवा अवस्था से निकल के सीनियर बन गए तो हम सब कुछ करने के, हम सब कुछ जानते थे कि क्या करना है, पर हम करने के लायक नहीं रहे या हमारी बॉडी में इतनी एनर्जी नहीं रही।
राइट, लायक नहीं रहे,
तो राइट तरीका क्या है? आज हमारा युवा ना सोशल मीडिया पर अपना समय बहुत ज़्यादा व्यर्थ कर रहा है, वो डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज में इन्वॉल्व है।
बिल्कुल
उसको ज़रूरत है बिजनेस की टेक्निक्स को सीखने की, समझने की, और समझने के बाद अपने विजन, अपने टारगेट, अपने लक्ष्य, अपने ध्येयों को निर्धारित करने की और उनके प्रति एक सजग पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ काम करने की। देखिए, जब हम किसी भी चीज़ को करने का निर्णय अपने मन में करते हैं और उससे संबंधित लक्ष्य या ध्येय बनाते हैं तो बहुत आसानी से हमें ऐसे लोग मिल जाते हैं जो हमें उसमें सपोर्ट कर सकते हैं।
जी,
Fund is not a big problem. Lot of people having large number of funding and money, they are looking for good business proposal. तो ज़रूरत है अच्छी लर्निंग की, like how to get funding, how to make startup proposal, how to pitch investor और how to execute your business.
ओके,
Business plan है तो उसकी सेल्स, उसकी मार्केटिंग, उसकी प्रमोशन, इंपोर्ट एक्सपोर्ट, बहुत सारे ऐसे तरीके हैं।
सब स्ट्रेटजी आपको तैयार करनी है।
Every strategy you have to design. और देखिए, ध्यान रखिएगा, दुनिया में कोई व्यापार फेल नहीं होता, दुनिया में कोई व्यापार फेल नहीं होता।
अच्छा
फेल केवल व्यापार करने की एक स्ट्रेटेजी होती है, रणनीति होती है, क्योंकि उसी व्यापार में यदि कोई दूसरा व्यक्ति बहुत अधिक सफलता हासिल कर रहा है तो इसका मतलब व्यापार फेल नहीं हुआ, आपकी स्ट्रेटेजी फेल हो गई।
जी,
जब आप दूसरी स्ट्रेटेजी अपनाते हैं, तीसरी स्ट्रेटेजी अपनाते हैं, तो आप आसानी से उस व्यापार में सफल हो सकते हैं जिसमें बाकी सभी लोग भी सफल हैं।
क्या आप,
जरूरत है राइट ट्रेनिंग की, राइट एग्जीक्यूशन की, राइट नॉलेज की।
आपने बहुत ही बढ़िया बात कही है। मैं, मैं तो दर्शकों को कहूंगा, आत्ता आपल्याला डॉक्टर माहेश्वरी यांनी अतिशय महत्त्वाचं सांगितलं की कोणताही बिझनेस फेल नाही होत, तुमची ती स्ट्रॅटर्जी फेल होत असते। सर, आपने ये बहुत ही बढ़िया बात कही है अपने युवाओं के लिए। अब मैं आऊँगा ये क्वेश्चन पे। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि मेरे माता-पिता का एक बिजनेस है, समझो वो एक दो करोड़ तीन करोड़ पर काम कर रहा है, मैं भी उस काम में जुट जाता हूं, लेकिन मेरे काम करने का तरीका अलग है, मेरे माता-पिता का काम करने का तरीका अलग है, और मैं चाहता हूं कि इस बिजनेस को मैं एक्सपांड करूं, इसको मैं पचास करोड़ सौ करोड़ की ओर लेके जाऊं। तो माता-पिता एक विचार के हैं, मेरे दिमाग में एक अलग सा चल रहा है कि इसको एक्सपांड करने के लेके, तो ये जो द्विधा रहती है, हाँ, तो ये कैसे फील करें?
जो गैप है ये कैसे फिल किया जाए? ग्रेट। देखिए क्या होता है, बिजनेस ना तीन तरीके से सीखते हैं और बिजनेस करने वाले लोग भी डिफरेंट कैटेगरी के होते हैं।
जी।
कुछ लोग जिन्होंने अपना बिजनेस फर्स्ट जनरेशन में तैयार किया है, खुद ही पूरी मेहनत की, सब कुछ किया और बिजनेस का स्टैंड किया है।
बिल्कुल।
लेकिन बहुत सारे लोग पेरेंटल बिजनेस कर रहे हैं, मतलब जनरेशन टू जनरेशन बिजनेस चलता आ रहा है।
राइट,
दादाजी का बिजनेस था, उन्होंने अपने पिताजी, उनके पिताजी को दिया, पिताजी ने बेटे को दिया, अब बेटा भी व्यापार कर रहा है। प्रॉब्लम कहाँ आती है कि हर व्यक्ति जब बिजनेस को करता है तो तीन ही तरीके हैं। या तो बिजनेस उनके पेरेंट्स ने उनको सिखाया है, generation to generation business transfer हुआ है, या वो बिजनेस उन्होंने अपने कॉम्पिटिटर्स को देखकर सीखा है, या वो बिजनेस उन्होंने खुद अपने आप ईजाद करके सोच के समझ के किया है और जिस जिस चीज़ों से उनको लाभ हुआ उसको इंप्लीमेंट करना शुरू किया और जिस जिस चीज़ों से उनको नुकसान हुआ उसको छोड़ दिया।
बरोबर, जी,
मतलब या तो ट्रेनिंग माता पिता ने दी है, या कॉम्पिटिटर को देख के ट्रेंड हुए एकलव्य की तरह, उसने अंगूठा दिया बाद में एकलव्य की तरह, या उसने खुद अपने अनुभव से ट्रेनिंग ली है।
राइट, हाँ, राइट,
प्रॉब्लम यही शुरू होती है जब माता पिता ने आपको बिजनेस सिखाया था तो आज से 20 साल, 30 साल, 40 साल पहले का बिजनेस था, तो उन्होंने जो आपको तरीके, जो मेथड, जो सिस्टम बताए हैं वो उस समय के बेस्ट मेथड थे।
जी,
फॉर एग्जाम्पल, पिताजी कहा करते थे कि बेटा व्यापार पे बैठोगे तो व्यापार चलेगा, फाइन, अगर व्यापार पे जाओगे तो चाबी आपके हाथ में होनी चाहिए, गल्ला आप लॉक करके जाएंगे, फाइन, जाएंगे तो जाते समय लॉक अपने सामने लगवा के जाएंगे।
जी, बिल्कुल,
लेकिन वो ट्रेडिशनल बिजनेस था।
जी,
आज मॉडर्न बिजनेस में यूथ ये शाम को समझ रहा है कि बिजनेस के सिस्टम को डेवलप करके, बिजनेस के सिस्टम को डेवलप करने के बाद अपने बिजनेस को एक्सपेंशन पर लेकर आना फ्रेंचाइजी के थ्रू।
जी, हम्म,
आज बहुत सारे आउटलेट्स ऐसे हैं जिन्होंने लार्ज नंबर ऑफ फ्रेंचाइजी बनाए हुए हैं, large number of dealer distributor network बनाए हुए हैं।
जी,
तो एक्सपेंशन का तरीका क्या है? आप अपने बिजनेस को फ्रेंचाइजी मॉड्यूल पर लाएं, एक यूनिट के मल्टीपल यूनिट बनाएं, बिजनेस को सिस्टमेटिक डिजाइन करें, डीलरशिप सेगमेंट करें, डिस्ट्रीब्यूटरशिप सेगमेंट करें, डिजिटल मार्केटिंग के माध्यम से अपने बिजनेस को ग्लोबल लेकर जाएं। तो मॉडर्न तरीका क्या कहता है? Try to learn business from the modern techniques.
जी,
और ये सबसे बड़ी समस्या है कि हिंदुस्तान में सीखते हैं, या तो माँ बाप सिखाएंगे, या कॉम्पिटिटर सिखाएगा, या हम खुद ही बिजनेस कर लेंगे। लेकिन जब हम business trainer से मिलते हैं, Corporate Trainer से मिलते हैं, तो वो एक ऐसी टेंडेंसी देते हैं कि आज के ट्रेंड में बिजनेस करने का क्या तरीका है, पिछले 5 वर्ष पहले कैसा था और आगे भविष्य में अगले 10 साल में कौन-कौन से बिजनेस सक्सेस करेंगे और कौन सा ऐसा मेथड होगा जो आपके बिजनेस को टॉप पर लेकर जाएगा।
जी,
तो इसीलिए बिजनेस की लर्निंग बड़ा इंपॉर्टेंट है। एक छोटी सी स्टेटमेंट मैं कहना चाहता हूं, गुरु चाणक्य जी ने एक बात कही थी हजारों साल पहले कि यदि सारा जीवन अनुभव करने पर लगा दोगे तो एक जीवन कम पड़ जाएगा।
हम्म, जी, हाँ, ओके,
इसीलिए यदि जीवन में सफलता हासिल करना चाहते हैं तो जितने लोग जिस जिस विधा में एक्सपर्ट हैं उनको अपनी टीम में लो, उनके अनुभव का लाभ लो और एक बहुत बड़ा बिजनेस एम्पायर खड़ा करो, जिसमें ट्रेनर्स आज बहुत बड़ा रोल प्ले कर रहे हैं, क्योंकि वो लोग आपको बिजनेस के मॉडर्न टेक्निक्स को सिखाते हैं जिसको इंप्लीमेंट करने के बाद आप आगे बढ़ सकते हैं।
जी,
पर ट्रेनिंग इंडस्ट्री में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है,
यानी, यानी कि गुरु ज्यादा करो आप, जितने गुरु आपको मिलेंगे उतने गुरु ज्यादा करो।
गुरु ज्यादा करो जी, एक
दत्त गुरु महाराज यही कहते हैं कि गुरु करो आप।
जी बिल्कुल।
सर आपने बहुत बढ़िया बात की है और, अ, सबसे बड़ी बात यह है कि ये क्वेश्चन मैंने आपको इसलिए पूछा हूं कि, अ, आपने पहले किया है और फिर बाद में बताया है।
जी।
पहले आपने क्या किया है ये भी हम लोगों को बताएंगे, लेकिन एक छोटा सा यहां एक ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद देखते हैं कि क्या किया है इन्होंने और फिर बाद में कैसे बताया। एक छोटा सा ब्रेक, AM NEWS देखते रहिए। ब्रेक नंतर आपल्या सगळ्यांचं पुन्हा एकदा स्वागत आहे। खरं तर मी तुम्हाला सुरुवातीलाच म्हटलं होतं की असं एक व्यक्तिमत्व आज आपल्याबरोबर आहे की ज्यांना भेटल्यानंतर आपल्यामध्ये एक इन्स्पिरेशन डेव्हलप होतंय, आपल्यामध्ये एक आत्मविश्वास वाढतोय। अर्थातच आपण बोलतो Dr. Amit Maheshwari यांच्याबरोबर। अ, अमित जी, बहुत सारी बातें हम कर रहे हैं और एक एक बात जब आप कहते हैं तो हम सीख रहे हैं कि कैसे बिजनेस किया जाए। सर, मैं यही दो क्वेश्चन जो आपको मैंने पूछे हैं वो इसलिए पूछे हैं क्योंकि कभी-कभी हमारे यूथ में हम ऐसे बोलते हैं कि अरे ये तो motivational speaker है, ये ठीक है, बात तो बहुत बढ़िया चल रही है, लेकिन इन्होंने ऐसा क्या किया, ये तो सब, अ, एसी में बैठ के ये हमें ज्ञान दे रहे हैं। लेकिन वैसे बात नहीं है अमित जी, आप भी बचपन से लेके एक सामान्य कुटुंब से आप बड़े हुए हो, आपने जो शिक्षा प्राप्त की है वो भी एक सामान्य स्कूल से की है और आज आप, आप एक अंतर्राष्ट्रीय दर्जा के व्यक्तिमत्व बने हैं। सर, ये प्रवास हम जानना चाहते हैं क्योंकि ये भी हमारे लिए एक बहुत बड़ी शिक्षा हो सकती है।
जी देखिए, एक बात मैं कहना चाहता हूँ कि जब हम लाइफ में आगे बढ़ते हैं तो ऑब्स्टेकल्स आते हैं, परेशानी आती हैं। तो परेशानी आती है तो आप उन लोगों के पास पहुंचते हैं जो अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा सफल हैं।
राइट।
और जब सफल व्यक्तियों से आप पूछते हैं कि आप अपने जीवन में कैसे सफल हुए, और यदि वो व्यक्ति आपकी सेम इंडस्ट्री से होता है तो आपको सफलता के सिद्धांत बताना नहीं चाहता है।
अच्छा।
तो मेरे साथ भी ऐसा हुआ, क्योंकि मेरा जन्म एक गरीब परिवार में हुआ, स्लम एरिया में हम लोग रहते थे। तो वहाँ रहने के बाद में मैं हमेशा सोचता था कि जीवन में कुछ बड़ा करना है, और जब कुछ बड़ा करने के बारे में आप सोचते हैं तो आप उन लोगों को मेंटोर बनाते हैं जो कहीं ना कहीं सफल हो चुके हैं।
जी।
तो हमारे परिवार के, हमारे रिश्तेदारों में, हमारे फ्रेंड सर्कल में काफ़ी सारे लोग ऐसे थे जो बहुत समृद्ध थे।
जी।
तो मैं उनसे पूछता था कि भैया आपने ऐसा बिजनेस कैसे स्टैंड किया, आपने इंडस्ट्री कैसे बनाई, आप ये विदेश व्यापार कैसे करते हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट कैसे करते हैं, क्योंकि अभी तो प्रॉब्लम क्या है, यही सामान बेचना तो कैसे बेचेंगे, इंपोर्ट एक्सपोर्ट कैसे करते हैं, आपने इतनी बड़ी इंडस्ट्री खड़ी कर दी कि आपकी छह फैक्ट्री हैं, तो आप कैसे मैनेज करते हैं।
जी।
क्योंकि मैंने सुना था कि पिताजी कहते थे कि गल्ले पर बैठना, चाबी लगाना है, जेब में रख के जाना है, अगर टॉयलेट भी जाना है तो।
राइट।
तो आपकी छः छः इंडस्ट्री कैसे मैनेज होती हैं। तो वो लोग बताते थे कि भाई देखो, बिजनेस में सफलता के सिद्धांत कोई भी किसी को देता नहीं है, और इसलिए भी नहीं देता है क्योंकि वो बिजनेस के सीक्रेट्स होते हैं, और मैं तुम्हें क्यों बताऊं।
राइट।
दूसरी बात, ध्यान लगाओ अपनी स्टडी पर, ध्यान लगाओ छोटा सा कोई काम करने पर, छोटी पहले इनकम जनरेट करने पर ध्यान लगाओ, और तुम बात कर रहे हो इंडस्ट्रीज की। तो मैं ये कहता था कि भैया अगर आप मुझे सफलता के सिद्धांत बताएंगे तो शायद मैं जल्दी कामयाब हो जाऊंगा, मुझे कामयाब होने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा। लेकिन वो कहते थे कि सफलता के सीक्रेट कोई शेयर नहीं करता। मैं उनसे कहता था कि जिस दिन जिस जिस चीज़ में मैं सफल होता गया, मैं लोगों को बताऊंगा ये सफलता कैसे हासिल की जाती है।
तो मैं जब टेंथ क्लास ट्वेल्थ क्लास मैंने पास किया, मैं कॉमर्स स्टूडेंट था, तो मुझे लगा कि अब लाइफ लाइफ में अपॉर्चुनिटी आगे बढ़ने की, तो मैंने अपने पेरेंट्स से बात की कि मुझे अब कॉलेज में एडमिशन लेना है। तो शायद मुझे ऐसा महसूस हुआ कि they are not capable to give me such kind of fee कि मैं कॉलेज एडमिशन ले सकूं।
ओके.
तो मैंने जो मेरा सब्जेक्ट बेस्ट था accounts, I was good student of account, तो मैंने स्टूडेंट्स को पढ़ाना शुरू किया, होम ट्यूशन्स पढ़ाना शुरू किया, क्योंकि पहला रिसोर्स इंस्टीट्यूट बनाने के लिए एक सेटअप चाहिए होता है, at least chairs, board, white board, marker, ये चीज़ तो चाहिए ही होती है, एंड थोड़ी सी पब्लिसिटी।
Okay. Right. बिल्कुल।
तो मैं होम ट्यूशन्स के माध्यम से मैंने बिजनेस जनरेट किया, लेकिन मेरे मन में एक विजन था कि मुझे खुद का इंस्टीट्यूट बनाना है। धीरे धीरे नेक्स्ट ईयर तक मैंने अपना खुद का सेंटर डेवलप किया, और जब सेंटर डेवलप किया तो समझ में आया कि अगर मैं खुद टीचर एज ए पढ़ाता हूँ तो मैं एक लिमिटेड इनकम कमाता हूँ, और मेरे इंस्टीट्यूट में जब बाकी टीचर्स ने पढ़ाना शुरू किया तो इंसेंटिव के रूप में मुझे इनकम आने लगी। तो मैं समझ गया, if you are a best driver in the world, if you are a best driver in the world, you can drive one car at a one time.
Okay.
But if you are a best manager to manage the team of driver, then all the driver will drive thousand of cars on your instruction.
क्या बात है.
और जब मैंने इसी सिद्धांत का अनुकरण किया तो मैंने अपने सेंटर्स को फ्रेंचाइजी करना शुरू किया, दो यूनिट, तीन यूनिट, चार यूनिट और बहुत सारे सेंटर बनाना शुरू किया। फिर जो लोग मेरे साथ पढ़ाया करते थे वो सीखना चाहते थे कि अपने बिजनेस में नंबर ऑफ सेंटर कैसे बनाएं, तो मैंने उनको ट्रेंड करना शुरू किया कि एक सेंटर है तो उसके मल्टी यूनिट्स कैसे बनाएं। फिर एक दिन मेरी लाइफ में अपॉर्चुनिटी आई कि मुझे स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन का बिजनेस पसंद आया। ध्यान रखिए, आप यदि अपना परिवेश बदलते हैं, अपना वातावरण बदलते हैं, तो आप किसी भी स्तर पर जा सकते हैं। एक कहावत कही जाती है, you are the average of five people around you.
बरोबर.
इसका मतलब जैसे पांच लोग आपके साथ में, आप वैसे या उनके एवरेज रहेंगे। यदि आप अपना परिवेश बदलते हैं, माहौल बदलते हैं, सर्कल बदलते हैं, तो आप आसानी से सफलता हासिल कर सकते हैं।
जी.
अब एक ट्यूशन टीचर, एक कोचिंग पढ़ाने वाले व्यक्ति का बिजनेस इंडस्ट्री में कैसे रुझान आया और सर्कल कैसे बदले, तो मुझे पता लगा आज गवर्नमेंट ने बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन है और आपके महाराष्ट्र में भी बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन है। आप किसी भी बैकग्राउंड से हो लेकिन आप सफलता हासिल करना चाहते हैं तो chamber of commerce, Maharashtra chamber of industry, chamber of import export, chamber of management, chamber of different different chambers बने हुए हैं।
जी.
और गवर्नमेंट ने इन बिजनेस को डेवलप करने के लिए बहुत नॉमिनल फी रखी हुई है। जब आप उन चैम्बर्स की मेंबरशिप लेते हैं तो आपको वहां जाने की अपॉर्चुनिटी मिलती है, उनकी डायरेक्टरीज में आपके नाम छपते हैं। इसका मतलब आप एक ऐसे समूह में आ जाते हैं जहां व्यापारी होते हैं। और जब मैं उस व्यापारियों के समूह में आया तो मुझे अपॉर्चुनिटी मिली जर्मनी जाने की।
ओके.
वहां से मैंने मॉड्यूलर किचन के बिजनेस के बारे में सीखा, समझा, लेकिन मेरे पास अनुभव केवल एक था कि अपने बिजनेस को फ्रेंचाइज कैसे करते हैं। और जब मैं इंडिया में आया तो मेरे पास पैसे नहीं थे कि मैं मॉड्यूलर किचन का बिजनेस शुरू करूं, पर आपका जो पास्ट एक्सपीरियंस है वो आपको लाइफ में आगे बढ़ाता है। तो मुझे ये तो पता था कि फ्रेंचाइजी कैसे बेचते हैं, तो मैंने लगा कि क्यों ना बिजनेस का प्रपोजल, क्योंकि देखिए बिल्डर जो होते हैं वो दो तरह से काम करते हैं, एक पूरी बिल्डिंग बनाते हैं तब बेचते हैं, और एक बिल्डर लैंड की बुकिंग करता है, टेबल के ऊपर बिल्डिंग बना देता है पूरी, प्रपोज्ड प्लान, और इक्कीसवां माला, बाईसवां, छब्बीसवां माला बेच देता है।
कैसे बेचते हैं. हम्म. हम्म. राइट. हाँ.
तो मुझे पता था कि लोग प्रपोज्ड प्लान भी खरीदते हैं, तो मैंने बिजनेस प्रपोजल बनाया, लोगों को सर्व करना शुरू किया, इन्वेस्टर्स को इन्वाइट करना शुरू किया और लगभग आठ दस जगह अपने बिजनेस प्रपोजल को सेल करके इतना इन्वेस्टमेंट इकट्ठा किया कि मैं खुद का सेटअप बना सकूं।
राइट.
जब आप अपनी लाइफ में लक्ष्य केंद्रित होते हैं, समयबद्धता के साथ होते हैं और बड़े लक्ष्य के साथ होते हैं, तो आप हर उस सफलता को हासिल कर सकते हैं जिसको आप पाना चाहते हैं।
ग्रेट।
मैं अपनी लाइफ में केवल उन्हीं, मैं बहुत इस बात से लेकर फेमस हूं पूरे इंडिया में कि Dr. Amit Maheshwari केवल इसी बात से फेमस है कि अपनी लाइफ में केवल उन्हीं विषयों पर ट्रेनिंग देता है जो विषय प्रैक्टिकली उसने अपनी कंपनी, अपनी ऑर्गेनाइजेशन, अपने इंस्टीट्यूट, अपने सेटअप में इंप्लीमेंट किए हैं।
तो फिर Dr. Amit Maheshwari, अब बात यह है कि अगर बिजनेस में मंदी आती है, मंदी का काल आता है, तो बाहर निकलना बहुत कठिन होता है, ऐसे वक्त पर कैसे करें?
ग्रेट। देखिए मंदी होती क्या है, पहले इसके बारे में समझते हैं। वास्तविकता में दो तरह की मंदी है, एक अर्थव्यवस्था की मंदी और एक व्यक्ति विशेष मतलब इंडिविजुअल की मंदी।
राइट, ओके,
एक उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। जैसे पतझड़ होता है और सावन होता है, बसंत कहते हैं जिसको।
हम्म, जी, राइट,
बसंत के केस में क्या होता है कि पेड़ हरे भरे रहते हैं और पेड़ों में बहुत ज़्यादा पत्ते उगते हैं, इसलिए वो हरा दिखाई देता है।
रहता है। जी,
और पतझड़ में क्या होता है, पत्ते झड़ना शुरू हो जाते हैं। अगर आप ध्यान से देखें, प्रकृति का एक नियम है कि पतझड़ के समय पर भी बहुत सारे पत्ते हरे भरे रहते हैं पेड़, और बसंत के समय पर भी बहुत सारे पेड़ खाली हो जाते हैं।
हम्म, हम्म, सूखे होते हैं।
इसका मतलब एक पूरी माहौल और एक इंडिविजुअल व्यक्ति में डिफरेंस है। यदि अर्थव्यवस्था तेजी से ग्रो कर रही है और आपका व्यापार घट गया तो आप मंदी के शिकार हैं, जबकि अर्थव्यवस्था मंदी में नहीं है।
ओहो, बरोबर, हम्म,
इसी के विपरीत यदि अर्थव्यवस्था तेजी से घट रही है लेकिन आपके पास बिजनेस आ गया, आपकी सेल्स बढ़ गई, आपकी मार्केटिंग से आपके पास ज्यादा सेल आ गई, तो आप मंदी के शिकार नहीं, चाहे अर्थव्यवस्था मंदी में हो। इसका मतलब जब अर्थव्यवस्था में मंदी होती है तो लोग बिजनेस की नई अपॉर्चुनिटीज को ढूंढ रहे होते हैं। जिसका व्यापार तेजी से चल रहा है वो नए व्यापार की अवस्था नहीं ढूंढता, वो तो अपने व्यापार में एंगेज रहता है। तो मंदी के दौर पे लोग बिजनेस की नई अपॉर्चुनिटीज को सर्च करते हैं और जब सर्च करते हैं तो कंपनीज एंड कॉर्पोरेट्स जो बिजनेस प्रपोजल बेचना जानती हैं वो उन लोगों के पास पहुंच जाती हैं कि मेरे पास एक बिजनेस का अच्छा आइडिया है। तो जो लोग मंदी में अपने बिजनेस की एक्सपेंशन के बारे में सोचते हैं, सेल्स के बारे में सोचते हैं, बिजनेस एसोसिएट्स को जोड़ने के बारे में सोचते हैं, इन्वेस्टर्स को इनवाइट करने के बारे में सोचते हैं। अगर हमारे देश में मंदी है तो विदेश में सभी थोड़ी कि पूरे विश्व विश्वव्यापी मंदी है।
राइट,
तो जो लोग इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बारे में सोचते हैं वो मंदी के दौर पर भी उनके वो पेड़ हरे भरे रहते हैं। जरूरत है सेल्स की टेक्निक को समझना, मार्केटिंग की टेक्निक को समझना, प्रमोशन की टेक्निक को समझना, लोगों के साथ बिजनेस में एसोसिएट होके अपने साथ जोड़कर अपने बिजनेस को डेवलप करना। वो कुछ भी हो सकता है। You can invite as a partner, you can invite as a investor, you can get funding as a startup. किसी भी तरीके से जहां आपका बिजनेस का एसोसिएशन बड़ा हो, लोगों के साथ मिलकर व्यापार करें, वो व्यक्ति हमेशा कामयाब होते हैं। मंदी का प्रभाव केवल उन व्यक्तियों पर होता है जिनके पास बिजनेस का नेटवर्क नहीं होता।
ठीक है सर, बहुत कम समय है अपने पास, जाते जाते आप युवाओं को क्या कहेंगे?
मैं युवाओं को केवल ये कहना चाहता हूं कि युवा भारत में आर्थिक शक्ति के रूप में काम कर सकते हैं। फ्रेंड्स, मेरे जीवन का उद्देश्य है कि भारत के हर घर से एक सफल सफल बिजनेसमैन बन सके, और ये केवल तभी संभव है जब एक हर घर से एक युवा ये निश्चित करे कि मुझे जॉब में नहीं जाना, मुझे बिजनेस करना है और बिजनेस की टेक्निक्स को सीखना है, समझना है और बिजनेस एसोसिएशंस का पार्ट बनना है, ताकि हम एक आर्थिक समृद्धि के रूप में भारत का नाम पूरे विश्व में प्रचलित कर सकें। भारत आर्थिक शक्ति के रूप में मजबूत बनेगा तो हर युवा सक्षम होगा, और जब हर युवा सक्षम होगा तो भारत विश्व गुरु के रूप में फिर से प्रचलित होगा। एक छोटी सी बात कह के अपनी वाणी को विराम दूंगा कि ठान कर देखो हृदय में, काम कोई मुश्किल नहीं, और तुम कभी भी ये ना सोचो नहीं ये मुमकिन नहीं। याद रखो, जो कर्म करेगा भाग्य उसका दास है, मांग मत ईश्वर से, तेरा भाग्य तेरे पास है। और लक्ष्य ऊंचा साध लोगे तो तीर ऊंचा जाएगा, और कामना छोटी करोगे तो हाथ कुछ ना आएगा। ठान कर देखो हृदय में, काम कोई मुश्किल नहीं, और तुम कभी भी ये ना सोचो नहीं ये मुमकिन नहीं। याद रखो, तुमने सोचा ना किया तो कोई और कर जाएगा, और सपना ये मेरा ही था, बस मन में पछतावा रह जाएगा। इसीलिए जिंदगी की असली उड़ान अभी बाकी है और जिंदगी के कई इम्तिहान अभी बाकी हैं। अभी तो नापी है थोड़ी सी जमीन, सारा आसमान अभी बाकी है। जरूरत है अच्छी ट्रेनिंग्स की, अच्छी लर्निंग की। आप मेरे यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप सर्च कर सकते हैं गूगल पर डॉक्टर अमित माहेश्वरी, स्टार्टअप से रिलेटेड, इंपोर्ट एक्सपोर्ट से रिलेटेड, एक्सपेंशन से रिलेटेड, बिजनेस मैनेजमेंट से related and little bit related to motivation. Large number of videos are there.
Right. Doctor Amit Maheshwari, actually मैं जब क्लोजिंग करने वाला था तो कुछ बोलने वाला था, लेकिन अब ये जो आपका स्पीच है उसके बाद मैं क्लोजिंग यही ख़त्म करूंगा। <laughs> लेकिन आप आए और हमें बहुत अच्छा मार्गदर्शन किया है और सबसे ज़्यादा हमने एक पॉजिटिविटी, एक एनर्जी आपके पास से ली है। Thanks a lot, thanks a lot sir.
Thank you, thanks to all of you and thanks to all audience.
या
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
आपण इथंच थांबूयात. पाहत रहा AM NEWS.